दोस्तों, अगर आपसे मैं कहूँ कि आपको एक expensive full frame first class most expensive latest camera body मिलेगी एकदम फ्री, और उसके साथ में आपको जो lenses जो हैं बेस्ट lenses वो भी आपको मिलेंगे एब्सोल्युटली फ्री, तो क्या आप यकीन करेंगे? आप बिल्कुल यकीन नहीं करेंगे, आप बोलेंगे सर ऐसे कैसे हो सकता है। लेकिन मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जिससे कि आप बहुत ही महंगे कैमरा और lenses आप अपनी photography के लिए यूज़ कर सकते हैं। बस यहाँ पर थोड़ा सा आपको photography बिजनेस के सेंस को अप्लाई करना है, और ये वीडियो मैं आपको इसलिए बनाया है मैंने आपके लिए ताकि ये चीज़ें मैं खुद कर चुका हूँ अपने photography बिजनेस में, और आप देखेंगे अगर आपकी ये एप्लीकेशन ठीक से बैठती है तो at the end of the day आपके जो भी आपके कैमरा और lenses हैं लेटेस्ट वन, बेहतरीन एकदम लेटेस्ट, वो आपको पड़ेंगे absolutely free of cost. So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, photography बिजनेस जो है ना वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी फोटोग्राफर के लिए, और at the end of the day photography एक आर्ट के साथ साथ बिजनेस भी है। तो यहाँ पर हमें इस बात को सीखने की ज़रूरत है कि हम photography के आर्ट को तो सीखें ही, लेकिन अगर हमारे अंदर photography बिजनेस का सेंस भी है तो डेफिनेटली जो है हम अपनी एक अच्छा खासा करियर जो है photography में वो हम कर सकते हैं अचीव। लेकिन उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ती है काफ़ी अच्छे लेटेस्ट photography गियर्स की। मसलन आपके पास में एक अच्छा एक्सपेंसिव camera Body होगी या एक्सपेंसिव lenses होंगे तो आप बहुत तरह का प्रोफेशनल काम जो है एक बड़े लेवल पे आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि उस सब के लिए आपके पास में अच्छे साधन का होना ज़रूरी है। स्पेशली कैमरा और lenses जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके लिए। तो दोस्तों आज मैं आपको जो ये तरीका बता रहा हूँ ये बिल्कुल आपके आर्ट को और बिजनेस को दोनों को मिला के है, और एब्सोल्युटली जब आप देखेंगे कि भाई हमारी जो पूरी डील आपकी पड़ी वो आपकी पड़ी टोटल ज़ीरो। तो अब ये कैसे होगा ये मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ दोस्तों। देखिए, मान लीजिए आज आपको एक अच्छे कैमरा की ज़रूरत है और एक अच्छे lenses की ज़रूरत है, यानी कि दो या तीन lenses. लेकिन चूंकि क्या होता है कि हम शुरू के अंदर घबरा जाते हैं कि भाई इतना सारा चार पाँच लाख छः लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं कैमरा और lenses में, क्योंकि अभी उतनी इनकम हमारी है नहीं और उतना हमारा बजट नहीं है, उतना कॉन्फिडेंस नहीं है। अब इस चक्कर में क्या होता है कि हम कई बार जो है बहुत नॉर्मल camera Body या नॉर्मल lenses के साथ में, किट lenses के साथ में जो है कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, और फिर जब पैसे कमाओगे, कब पैसा आएगा, कब करियर बनेगा, कब हम वो वाले गियर्स खरीदेंगे, तो बात हो जाती है काफ़ी लंबी चौड़ी। तो मैं आपको इसको इतना लंबा ना खींच के स्टोरी जो है एकदम शॉर्ट में बता देता हूँ। देखिए, मान लीजिए आपको आज की तारीख में सबसे बेस्ट लेटेस्ट कैमरा चाहिए। फॉर एग्जांपल एक हम एक सिचुएशन लेके चल रहे हैं, मान लीजिए सोनी का ए सेवन आर फोर आपको कैमरा खरीदना है। अब उसकी जो कॉस्ट है लगभग ढाई लाख के आसपास है मार्केट के अंदर। तो मान लीजिए आपने वो एक सेलेक्ट कर लिया अपने लिए, ओके, तो आपके ढाई लाख रुपए तो हो गए आपके यहाँ पर सिर्फ camera Body के, ठीक है। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग है और आप सुनिए और बाद में अपने कमेंट्स करके मुझे अपनी जो है राय ज़रूर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर जो है एक अपना कैलकुलेटर भी जो है ऑन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको हिसाब लगाता जाऊँगा और हम आगे की बात करते जाएंगे। तो मान लीजिए ढाई लाख रुपए का तो हो गया हमारा A seven R four camera body. अब मान लीजिए आप एक वेडिंग फोटोग्राफर हैं, फैशन photography करते हैं, कमर्शियल photography का काम करते हैं, तो आपको तीन lenses की ज़रूरत पड़ेगी। पहला लेंस हो गया sixteen to thirty five F two point eight lens Sony का, तो लगभग उसकी कॉस्ट पकड़ लेते हैं हम ढाई लाख प्लस डेढ़ लाख रुपए, यानी कि डेढ़ लाख में आपका आ गया सोलह पैंतीस का F two point eight lens, one of the best fantastic lens, G master lens आपको मिल रहा है। तो ये हो गए हमारे चार लाख रुपए। अब बात करते हैं हमारे अगले लेंस की, वो है हमारा twenty four to seventy M M का एफ टू पॉइंट एट लेंस, वो भी लगभग डेढ़ लाख रुपए पकड़ लीजिए उसका कॉस्ट। तो ये हमारे हो गए पाँच लाख पचास हज़ार रुपये। अब एक और लेंस की हमें ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि टेलीफोटो जूम लेंस की, तो वो पकड़ लिया अपने सोनी का G master seventy to two hundred, तो वो भी लगभग हो गया हमारा डेढ़ लाख रुपए का। तो ये जो टोटल कॉस्ट आ रही है हमारी Sony A seven R four plus sixteen thirty five F two point eight, twenty four seventy F two point eight और seventy two two hundred F two point eight, ये मिला के आ रही है सात लाख रुपए। और यहाँ हमारे पास में जो है focal length sixteen to two hundred M M की फोकल लेंथ आ गई। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास ना केवल एक लेटेस्ट बेस्ट कैमरा है इस वक्त मार्केट के अंदर, उसके अलावा हमारे पास हमारे पास जो है वर्ल्ड के बेस्ट lenses भी हैं। अब इन तीन इस पूरे सेटअप के साथ में जो हम हर तरह का काम कर सकते हैं, चाहे वो वेडिंग photography हो, फैशन photography हो, पोर्ट्रेट photography हो, कुछ हद तक वाइल्ड लाइफ photography भी हम कर पाएंगे उसमें, और ई कॉमर्स का काम हो, कैटलॉग शूट करना हो, ब्यूटी एंड हेयर photography हो, एडवर्टाइजिंग photography हो। कहने का मतलब है कि ये अगर सेटअप आपके पास में है तो आप 85% आप हर तरह का कमर्शियल photography का काम कर पाएंगे। अब आप कहेंगे सर सात लाख रुपए तो बहुत होते हैं, ये पैसे कहाँ से आएंगे, फ्री में कैसे पड़ा, तो सर इसका आप थोड़ा सा कैलकुलेशन बताइए। तो समझ लीजिए कि भाई सात लाख रुपए का हमारा खर्चा आ रहा है। अब मान लीजिए मैं आपसे कहूँ कि भाई सात लाख रुपए का आपको जो है आप ये गियर्स आप ले लीजिए लोन के ऊपर, तो अब आपके सामने एक सिचुएशन आएगी कि भाई लोन कैसे लें और फिर फ्री कैसे पड़ेगा। तो मैं आपको छोटी सी चीज़ बताता हूँ। यहाँ पर लोन अगर आप सात लाख रुपए का लेते हैं तीन साल के लिए, तो हम डिवाइड करते हैं इसे थर्टी सिक्स से, तो यानी कि सात लाख रुपए डिवाइडेड बाई थर्टी सिक्स मंथ्स, तीन साल का, तो लगभग आपकी किश्त आ रही है उन्नीस हज़ार चार सौ चवालीस रुपये। अब यहाँ पर हो सकता है थोड़ा बहुत आपको इंटरेस्ट देना पड़े, तो हम एक बीस हज़ार रुपये पकड़ लेते हैं। आजकल सब जगह इंटरेस्ट फ्री आ रहा है और थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग का वो लोग लेते हैं। फॉर एग्जांपल बजाज फाइनेंस का या आप और भी कोई भी फाइनेंस का पकड़ेंगे तो वहाँ पर एक प्रोसेसिंग फ़ीस ज़रूर रखती है। तो उन्नीस हज़ार चार सौ चवालीस रुपये का आपको एक किश्त आ जाएगी छत्तीस महीने की। तो हो सकता है यहाँ यहाँ पे आपको चार किश्तों से लेके आठ किश्तों तक जो है एडवांस में पेमेंट करना पड़े। तो हम अगर आठ किश्तों का एडवांस पेमेंट भी पकड़ लेते हैं तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं आठ से, तो लगभग आ गया हमारा भाई एक लाख पचपन हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये। तो लगभग आपका डेढ़ लाख रुपया या एक लाख साठ हज़ार रुपये आपका डाउन पेमेंट हो गया। तो अब एक लाख साठ हज़ार रुपये के अंदर दोस्तों आपके पास में ये सारे बेस्ट इक्विपमेंट्स आ गए हैं। अब आपको हर महीने जो है उनको देना है करीब बीस हज़ार रुपये। अब यहाँ पर जो है photography बिजनेस को समझने की ज़रूरत है। अगर आप इतनी रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, इतना पैसा, देखिए डेढ़ लाख रुपए तो आप वैसे भी खर्च करते ही हैं, अगर आप कोई नॉर्मल Camera Body या नॉर्मल लेंस भी लेंगे तो आपका उतना पैसा लग ही जाता है एक Camera Body में और एक या दो lenses खरीदने में। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है photography बिजनेस की टर्म्स में कि अगर हम अपनी photography के साथ साथ एक इनकम और चालू कर दें जिसे हम कहते हैं rental income, यानी कि photography गियर्स की rental income, अगर हम ये चीज़ भी अपने करियर में जोड़ देंगे दोस्तों तो यहाँ पर होगा ये कि भाई एक आपके पास में गियर्स भी अच्छे आ गए और साथ में आपने रेंटल का बिजनेस भी शुरू कर दिया, यानी कि आप अपने गियर्स को जो है आप रेंट पे देंगे। जिन जिन दूसरे फोटोग्राफर्स को, वेडिंग फोटोग्राफर्स, फैशन फोटोग्राफर्स को, जिनके पास में सारे गियर्स नहीं है, तो वहां पर अगर आप महीने के अंदर सिर्फ तीन बार भी दोस्तों अगर आप रेंट पे देते हैं तो एक इस तरह की Camera Body का मैं आपको कम से कम पैसा लेके चल रहा हूँ, मान लीजिए A seven R four with twenty four to seventy M M lens, तो इसका आपको रेंट, सिर्फ यही कॉम्बिनेशन का रेंट मिनिमम आपको साढ़े पाँच हज़ार रुपये तो मिल ही जाएगा। तो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये मैं लगा लेता हूँ दोस्तों। और इसके साथ में अगर आप और लेंस ऐड करते हैं सत्तर दो सौ का, या आप ऐड करते हैं सिक्सटीन थर्टी फाइव एम एम का लेंस, तो पंद्रह सौ से लेके दो हज़ार रुपये पर लेंस का रेंटल अलग से मिलता है। बट मैं इसमें अभी वो नहीं जोड़ रहा हूँ, मैं जोड़ रहा हूँ साढ़े पाँच हज़ार only with twenty four to seventy lens f two point eight and Canon Sony A seven R four body का। तो साढ़े पाँच हज़ार रुपये भी अगर आपको रेंटल मिलता है और आप महीने में तीन बार भी आप इसको देते हैं तो आपकी जो इनकम होती है दोस्तों ये लगभग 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 आ जाती है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। और मान लीजिए भाई बीस हज़ार था, साढ़े तीन हज़ार रुपये आप कोई भी अपने लिए भी Camera Body लेते हो तो उसकी उसकी ई एम आई जो है साढ़े तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा आती। तो यहाँ पर आप बीस हज़ार रुपये आसानी से जो है आप चुका सकते हैं अपने ई एम आई के, और साथ में आप यूज़ कर सकते हैं दुनिया के आप बेस्ट Camera, बेस्ट lenses, और यहाँ पर आप हर तरह का photography का काम भी कर सकते हैं। हफ्ते के अंदर, महीने में तीन दिन ही तो आपने रेंट पे दिया, बस यहाँ पर समझने वाली ज़रूरत है कि आपको ये तीन दिन की बुकिंग आपकी होनी चाहिए। कई लोग पाँच से आठ दिन भी महीने के अंदर दे पाते हैं अच्छे से रेंट पे। डिपेंड करता है कि आप किस शहर में रहते हैं, किस जगह रहते हैं और आपका नेटवर्किंग किस तरह की है, बिजनेस नेटवर्किंग photography इंडस्ट्री के अंदर, उस पर डिपेंड करता है। और कई लोग दस से पंद्रह दिन भी रेंट पे दे पाते हैं। यहाँ मैं सिर्फ तीन दिन का ही बुकिंग लेके चल रहा हूँ महीने में, अगर आपकी तीन दिन की बुकिंग भी आ जाती है। अब होगा इससे ये कि बाकी के जो, जो दिन है वो आप अपनी खुद की photography भी आप one of the best gears के साथ कर रहे हैं और आपके पास में इतने अच्छे गियर होंगे तो डेफिनेटली आप भी अपनी photography से जो है इनकम जनरेट करेंगे ही, तो वहाँ पर भी आपको पैसा मिलेगा। सो कहने का मतलब है कि तीन साल के बाद अगर आप टोटल कैलकुलेशन लगाएंगे तो ये सारे गियर्स जो हैं दोस्तों वो पड़ते हैं आपको एब्सोल्युटली फ्री, यानी कि आपने गियर्स खरीद भी लिए और आपने कुछ जो है आपका तीन साल के बाद आप देखेंगे कि आपका कोई पैसा खर्चा लगा नहीं। अब यहाँ पर जो है दोस्तों दो रिस्क हैं जो हमें समझने की ज़रूरत है। पहली रिस्क तो ये कि अगर मान लीजिए तीन दिन हमारा रेंट पे गया ही नहीं तो फिर क्या होगा।
तो वहाँ पर आपको मान लो एक दो महीने नहीं गया तो वहाँ पर आपके पास में बैकअप मनी होनी चाहिए ईएमआई को पे करने की। कई बार नहीं जाता, मान लीजिए होता है बिजनेस के अंदर कि भाई थोड़ा बिजनेस डाउन है, जैसे अभी लॉकडाउन आ गया तो भाई सारा काम धंधा ही बंद हो गया, तो कुछ भी ऐसा हो सकता है, तो वहाँ पर आपके पास में वो एक एक्स्ट्रा पैसा होना चाहिए उस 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 प्रॉब्लम को काउंटर करने के लिए। लेकिन अगले महीने आप छः बार भी अगर आपका चला गया, आठ बार भी चला गया रेंट पे, तो वो पीछे का महीने का जो है बैकलॉग पूरा कर लेता है। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि हमको एक छोटा सा photography का बिजनेस का सेंस भी लगाना पड़ेगा और थोड़ी सी यहाँ पर रिस्क ये होती है कि भाई अगर आप इतने महंगे गियर्स किसी थर्ड पार्टी को रेंट पे देते हैं तो वहाँ पर आपको एक लड़का या आप खुद आप वहाँ पर जाइए ताकि आपके गियर्स जो है वो ख़राब ना हो। बाकायदा कॉन्ट्रैक्ट बना के आप जो अपने photography गियर्स को दीजिए। मान लीजिए कोई डैमेज होता है, कुछ होता है, तो वो पार्टी के से आप कुछ एडवांस मनी रख सकते हैं या इस तरह का कोई भी आपको अरेंजमेंट करना होगा। और वैसे सोनी के या कोई भी कैनन हो गया, निकॉन हो गया, ये सब दो से तीन साल की वारंटी के साथ में ही आते हैं दोस्तों, अनटिल अनलेस की कोई फिजिकल डैमेज ना हो। तो ओवरऑल कहने का मतलब है दोस्तों कि आप देखेंगे लॉन्ग टर्म के अंदर तीन साल के अंदर ये चीज़ें आपको पड़ेंगी एब्सोल्युटली फ्री और आपके पास में जो है तीन साल आप बिल्कुल अच्छे cameras के साथ आप काम भी कर रहे हैं, यूज़ भी कर रहे हैं, और तीन साल के बाद या चार साल के बाद अगर आप ये पूरा सेटअप जो है बाजार में बेचेंगे तो आपको मान के चलिए कि फिफ्टी परसेंट के ऊपर रिटर्न मिलेगा, क्योंकि Camera Body की कीमत डाउन होती है दोस्तों, lenses की कीमत मार्केट में इतनी डाउन नहीं होती है। अगर आपके पास में lenses हैं, कोई डेढ़ लाख रुपए का लेंस है तो पाँच साल के बाद भी वो लेंस की कीमत आपको एक लाख बीस पच्चीस हज़ार रुपये आराम से मिल जाती है, क्योंकि लेंस जो है it is forever. Camera body जो है वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से डाउन होती रहती है, उसका उसकी वैल्यू जो है डेप्रिशिएट होती है। तो भैया यहाँ पर जो है आपको इन छोटी बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। और ये एक तरीका है दोस्तों, आप अच्छे कैमरा जो है वो आसानी से अफोर्ड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने ये वीडियो इसलिए भी बनाया कि जो मैं कह रहा हूँ आपको ऐसा नहीं करना है अनटिल अनलेस कि आपके पास में उतना फाइनेंशियल बैकअप हो। ऐसा नहीं कि मैंने वीडियो बनाया और आपने सोचा अरे भाई मनीष सर बोल रहे हैं तो भाई कर ही देते हैं, खरीद ही लेते हैं, और आपके पास में उतना बैकअप नहीं है तो आप लोग मुझे बोलेंगे कि भाई क्या उल्टी सीधी आप जो है एडवाइस देते हो अपने चैनल पे। तो मैं ये वीडियो सिर्फ ये समझाने के लिए बनाया है दोस्तों कि ऐसे भी किया जा सकता है अगर हम थोड़ा सा photography का बिजनेस सेंस लगाएं। अब ये मैंने, क्योंकि मैं इस आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये मैंने खुद भी अपने लाइफ में अप्लाई किया है। मैं, मेरा भी स्टूडियो है यहाँ पे मुंबई में, और मैं अपना कैमरा और lenses जो है रेंट पे देता हूँ। अगर आप मेरी वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ आप देख पाएंगे कि भाई मेरा जो 85 mm का लेंस है या 24 टू 70 mm का लेंस है या 105 का मैक्रो लेंस है या मेरी निकॉन डी एट हंड्रेड ई की 36.3 मेगापिक्सल की बॉडी है, still I get good rent. और मैं जब मैं रेंट पे देता हूँ तो मेरी rental income होती है। हालांकि मेरे पास में बॉडी अब जो है छः सात साल के ऊपर हो चुके हैं, तो वो कैमरा और बॉडी एब्सोल्युटली जो है दोस्तों मेरी फ्री हो चुकी है। और जितना का मैंने इन्वेस्टमेंट किया था उससे कहीं ज़्यादा मैंने जो है अर्न किया उसके अंदर। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूँ। तो और मैंने ये सोच के भी उस टाइम तो ये सोच के नहीं लिया था कि मुझे रेंटल से इनकम करनी है, उस वक्त तो मैंने खरीदा था क्योंकि मुझे ज़रूरत थी। लेकिन जब बाद में मैंने अपना स्टूडियो पुटअप किया तो मेरे दिमाग में ये आइडिया आया कि क्यों ना मैं इससे जो है अपनी एक्स्ट्रा इनकम भी जनरेट करूं। और जब मैंने इसे रेंट पे देना शुरू किया तो बहुत सारे लोग आए और अभी भी जो है रेंट पे लेते ही हैं। lenses आराम से पंद्रह सौ रुपये आराम से एक लेंस का मिल जाता है। किसी को एक दिन में तीन lenses की ज़रूरत है तो भाई साढ़े चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार रुपये तो आपके lenses के आगे किराया, camera Body पकड़ ली तो साढ़े तीन चार हज़ार उसके मिल जाते हैं। तो आठ दस हज़ार रुपये का जुगाड़ आपका हो ही जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको बस ये समझने की बात है कि भाई ये अगर रिस्क लेनी है तो उसके साथ में आपको दूसरी रिस्क लेनी पड़ेगी कि भाई आपके पास में उतना बिजनेस करने का सेंस होना चाहिए, उतनी नेटवर्किंग आपको करनी पड़ेगी। और चाहे वेडिंग सीज़न हो, जब ख़त्म हो गया तो उसके बाद पोर्टफोलियो के लिए भी लोगों को अच्छे कैमरे की ज़रूरत पड़ती है, अच्छे lenses की ज़रूरत पड़ती है। ई कॉमर्स photography के लिए आपको अच्छे कैमरा, अच्छे lenses की ज़रूरत पड़ती है। कमर्शियल काम के लिए जो है एक फोटोग्राफर को अच्छे कैमरा और lenses की ज़रूरत पड़ती है। और जो लोग इतना सात आठ दस लाख का खर्चा नहीं करते वो आराम से आठ दस हज़ार रुपये देखिए या साढ़े पाँच छः हज़ार रुपये देखिए वो हायर कर लेते हैं, तो उन्हें सस्ता ही पड़ता है, उनका काम भी हो जाता है और आपका काम भी हो जाता है। तो ये एक छोटी सी कैलकुलेशन थी जिसके द्वारा मैंने आपको समझाया कि भाई इस तरह से हम जो है महंगे गियर्स आसानी से अफोर्ड कर सकते हैं। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो जल्दी से कर दो इसे लाइक, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को कर दो जल्दी से सब्सक्राइब। इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.